हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? आज फ्रेंड्स मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ अपने घर की साफ़ सफाई आप कुछ इजी टिप्स से कैसे कर सकते हैं। House cleaning की बात करें तो अपने घर को कौन होगा जो साफ़ सुथरा नहीं देखना चाहेगा, लेकिन अगर आप वर्किंग वुमेन हैं तो बात थोड़ी अलग है। यहाँ आपका मन तो करता है लेकिन काम के बोझ के चलते कुछ अधिक नहीं कर पाते हैं। और जब भी हफ्ते के लास्ट में आपके काम से छुट्टी होती है उस दिन सारा दिन आपको साफ़ सफाई में चला जाता है। लेकिन क्या आप जानते हैं, अगर आप थोड़ी समझदारी से काम लेते हैं तो आपका वीकेंड बाकी लोगों की तरह इंजॉय कर सकते हैं। बस आपको कुछ खास नियम बनाने हैं सफाई से जुड़े और खुद और लोगों को भी इसका नियम का पालन करने की सीख दें। पर इससे पहले फ्रेंड्स मैं आपको और टिप्स दूं, आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साफ सफाई के लिए कपड़ों को सही जगह पर रखें। होम क्लीनिंग में सबसे पहला कदम के तौर पर आप एक छोटी बकेट में खूब सारे माइक्रोफाइबर वाले कपड़े डालकर इन्हें ऐसी ऐसी जगह पर आप रख सकते हैं जहां आपको इनकी ज़रूरत पड़ती है, जैसे रसोई, वॉशरूम के अंदर की सफाई के लिए। अगर हमारी पहुंच में कुछ ऐसा है जिससे हम कचरा साफ कर सकते हैं तो हम कर देते हैं, नहीं तो बात की बात में ही रह जाती है। तो गंदगी इकट्ठा होती चली जाती है और इसका परिणाम हम जानते हैं वीकेंड की बर्बादी। ऐसा सोचेंगे तो निश्चित ही आपको सफाई करने की प्रेरणा मिलेगी। रूम में जूते लाना बंद करें। House cleaning में ये थोड़ा मुश्किल हो जाता है, लेकिन अगर आप ये रूल अप्लाई करने में और घर वालों और आने वाले बाहर वालों से अप्लाई करवाने में कामयाब हो जाती हैं तो समझिए आपकी निकल पड़ी। क्योंकि अगर आप जूते लेकर रूम में या घर में नहीं आते हैं तो फर्श और कारपेट दोनों लंबे समय तक साफ सुथरे बने रहते हैं और धूल मिट्टी का जमा जमावड़ा भी नहीं होगा। लेकिन इसके लिए आपको कमरे के बाहर शू रैक या स्टैंड रख सकते हैं ताकि आने वाले लोगों को अपने आप वहाँ जूते उतारने का मैसेज मिल जाए। काम और सफाई को पेंडिंग में नहीं छोड़ें। हमारी आदत होती है कि जो काम करने वाला होता है मीन्स पेंडिंग पड़ा होता है, हमें वो बड़ा आसान लगता है। जैसे कि खाना बनाने के बाद मैं ये सब साफ़ कर दूंगी, लेकिन आपको पता है खाने के तुरंत बाद कुछ भी करने को मन नहीं होता है और बाद में कर दूंगी वाला एटीट्यूड आपको वीकेंड पर मेहनत करवाता है। इसलिए आपको चाहिए कि खाना बनाने के तुरंत बाद लगे हाथ अच्छे से चीज़ें साफ़ कर दें और बर्तन जो आपको धोने हैं उनमें सिंक में पानी भर के रख दें ताकि उन्हें धोते टाइम आपको कम से कम रगड़ने में मेहनत करनी पड़े। House cleaning उतनी भी मुश्किल नहीं है जितना आप इसे अपने आलस से बना देते हैं। गद्दों पर कवर चढ़ाएं। जब आप तकियों के लिए कवर की साफ सफाई पर ध्यान देते हैं और मैली हो जाने पर आप बेडशीट भी चेंज करते हैं तो गद्दों के साथ इतनी बेईमानी क्यों? जबकि अगर आप थोड़ा ध्यान रखते हैं तो गद्दों का भी और उन पर कवर इस्तेमाल करती हैं जो बेहतरीन होगा।
जिम्मेदारी बांटें। आप ऐसा नहीं सोचें कि आप एक ही दिन में या एक ही जिन्हें ये सब मैसेज करना है, क्योंकि एक अच्छे पेरेंट्स होने के नाते अपने आप बच्चों को संस्कार अच्छे दीजिए। अगर आपके बच्चे इतने बड़े हैं कि आपके छोटे-मोटे काम वो कर सकते हैं तो आप बिना किसी संकोच के उनसे काम करवा सकती हैं। और न केवल बच्चे, अपितु तो कुछ भारी चीज़ें इधर से उधर शिफ्ट करने में आप अपने पति की मदद भी ले सकती हैं। कुछ काम करने को बोलें और जुर्माने के तौर पर आप अपने रूल्स बना सकती हैं और आप उसकी पालना कुछ ऐसे करवा सकती हैं कि अगर कोई उन्हें पूरा करता है तो आप उन्हें उनकी पसंद का कुछ बनाकर या उनके कुछ उनके लिए लाकर उन्हें प्रोत्साहित कर सकती हैं। या फिर अगर कोई ऐसा नहीं करता और फिर भी गंदगी करता है तो आप उसे किसी तरह की कोई पनिशमेंट दे सकती हैं जो ऐसी होनी चाहिए कि उससे कुछ सीखने को मिलना चाहिए। अपने हाउस को क्लीन रखने के लिए थोड़ा अनुशासन तो बनता है। Thank you friends, आपको ये वीडियो कैसी लगी प्लीज़ आप मुझे लाइक कर सकते हैं अगर आपको पसंद आई हो। सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब के साइड में नोटिफिकेशन बेल आइकन है उस पर क्लिक करिए। मिलते हैं फ्रेंड नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए बाय बाय।